हेलो बच्चों, तो आज हम करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के Political Science का समकालीन विश्व में अमेरिकी वर्चस्व। इसमें ये पूरा हम एक जो नया वाला सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग हम करने वाले हैं, पूरा चैप्टर एक्सप्लेन करेंगे किसके विथ नोट्स के साथ। अब हम अगर हम बात करते हैं यहाँ पे तो समकालीन विश्व राजनीति में हम अमेरिका का जो वर्चस्व पढ़ेंगे, इसमें हम ये देखेंगे कि अमेरिका कैसे अपने आप को, जो अमेरिका की हेजमनी है, जो अमेरिका जिसे हम हिंदी में वर्चस्व कहते हैं, वो पूरे विश्व में कैसे स्थापित करता है, कैसे क्योंकि राजनीतिक वर्चस्व है, सांस्कृतिक वर्चस्व है, आर्थिक वर्चस्व है, सैन्य वर्चस्व, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे इसको देखेंगे इस पूरे अध्याय में। अब आते हैं वर्चस्व का मतलब क्या होता है, यानी कि अर्थ क्या होता है वर्चस्व का, ये थोड़ा सा हम इसको समझते हैं। वर्चस्व का मतलब होता है ऐसी स्थिति जिसमें कोई भी देश बाकी देशों के मुकाबले ज़्यादा ताकतवर हो या मजबूत हो, उसको हम वर्चस्व कहते हैं। मान लो कोई देश है, आ, अगर बात करते हैं पाकिस्तान हो गया और इंडिया हो गया, तो इंडिया पाकिस्तान से ज़्यादा पावरफुल होता है। एक तरह इंडिया अपना वर्चस्व दिखा सकता है किसके ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर। तो ये अमेरिका का वर्चस्व का मतलब ऐसी ही एक स्थिति जिसमें अमेरिका विश्व में बाकी देशों के जितने भी देश हैं, अगर पूरे विश्व में हम बात करते हैं जितने भी देश हैं, उन सभी देशों में सबसे ज़्यादा पावरफुल कौन है, अमेरिका। चाहे वो आर्थिक रूप से हो, राजनीतिक रूप से हो या सांस्कृतिक क्षेत्र में हो, तीनों क्षेत्रों में कौन है आगे है, अमेरिका आगे है। अब हम बात करते हैं ऐसी स्थिति बनी क्यों, जो ये वर्चस्व वाला स्थिति है ये बना क्यों, उसको थोड़ा सा हम यहाँ पे अध्ययन करते हैं। ऐसी स्थिति बनी क्यों? शीत युद्ध के दौरान जब विश्व में दो महाशक्ति थे, दो महाशक्ति कौन थी, पहला अमेरिका, दूसरा सोवियत संघ। जब तब शक्ति का संतुलन बना रहा, बन, बना रहता था, पर सोवियत संघ के विघटन के बाद विश्व में सिर्फ एक ही महाशक्ति बचा, उसका नाम क्या है, अमेरिका। क्या है, अमेरिका। अब विश्व में शक्ति का संतुलन समाप्त हो गया, अमेरिका एक अकेली महाशक्ति बची। तो महाशक्ति सिर्फ एक ही बची, वो है हमारा यूएसए कह लो या अमेरिका कह लो। एक ऐसी स्थिति आ गई जिसमें विश्व में कोई भी काम अपनी मर्जी से कर सकता था, उसे रोकने वाला कोई नहीं था। इस स्थिति में अमेरिका का वर्चस्व कहते हैं। मान लो विश्व में एक देश हो जो सारा चीज़ अपनी मर्जी का कर रहा हो, कोई उसको रोकने टोकने वाला नहीं है, क्योंकि सबसे पावरफुल वो है। तो अब इसी को हम कहते हैं अमेरिका का वर्चस्व। अब हम देखने वाले हैं ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म क्या है, जो अमेरिका ने वर्च अपना एक तरह से जितने भी ऑपरेशंस हुए हैं तो वो सारी चीज़ें। तो पहला हमारा आता है ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। अगस्त 1990 में इराक ने कुवैत पर कब्जा कर दिया। जो इराक है, इराक ने किस पे कब्जा कर लिया, कुवैत पे। कब? अगस्त 1990 में। अब इराक को समझाने की बहुत कोशिश की गई, परंतु इराक इस बात को नहीं माना कि हम कुवैत पे जो कब्जा है उसको हम नहीं कर, वो कुवैत पे कब्जा करके रहेंगे, उसको आज़ाद हम नहीं करेंगे। तो इस इराक को बहुत समझाया गया। न मानने पर यूएनओ के एक नाटकीय फैसला लिया और इराक पर बम का प्रयोग अनुमति दे दी कि इराक पर बम का प्रयोग कर सकते हो, उसकी सेना वहाँ पे चलेगी। अब यूएनओ ने एक अभियान को भी ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म का, अब, अब यूएनओ ने एक अभियान करा, मतलब नाटकीय अभियान, ये मतलब बेसिकली अगर बात करें बैकएंड में काम कौन कर रहा था, यूएसए कर रहा था। पूरा जो काम चाहता कौन था, यूएसए चाहता था। लेकिन वहाँ पे उसने सहयोग किसका लिया, किसको दिखाया सामने कि कौन कर रहा है, यूएनओ कर रहा है, ठीक है। अब यूएनओ की जो सेना ने इराक पर हमला करने के लिए भेजा, भेज दिया गया। या इस सेना में अगर बात करते हैं चौंतीस सेना, चौंतीस देशों की सेना मिली थी। कितने देशों की? चौंतीस देशों की सेना पूरी मिली हुई थी, जिसमें से पचहत्तर प्रतिशत जो सेवेंटी फाइव परसेंट जो सैनिक थे वो कहाँ के थे? अमेरिका के। और जो इस सेना के जनरल थे वो भी कहाँ के थे? अमेरिका के थे। सद्दाम हुसैन को उस समय इराक के राष्ट्रपति थे। उन्होंने कहा कि यह जंग सौ जंगों से एक जंग मतलब होगी। इन्होंने ये कहा कि ये जो जंग है सौ जंगों के बराबर ये सिंगल एक जंग होगा, मतलब इतने पावर से हम लड़ेंगे, लेकिन उन्हें हराना बहुत मुश्किल होगा। पर ऐसा हुआ नहीं। इराक बड़े ही आराम से कुछ दिनों में हार गया, उसे कुवैत से हटाना पड़ा। और इस युद्ध के दौरान अमेरिका ने अपनी शक्तियों पर खुला प्रदर्शन किया और इस युद्ध में अमेरिका ने स्मार्ट बमों का प्रयोग किया, जिससे इसे कंप्यूटर युद्ध भी कहा जाता है। अमेरिका ने यहाँ पे स्मार्ट बम, जो स्मार्ट बम्स होते हैं उसको यूज़ करा, जिसकी वजह से इसको क्या कहा जाता है, एक तरह से कंप्यूटर युद्ध भी कहा जाता है। और साथ ही साथ इस युद्ध का जो टीवी लाइव प्रकाशन किया गया था, इसी वजह से इसे वीडियो गेम वॉर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? वीडियो गेम वॉर, क्योंकि इसमें बहुत आधा आधुनिक <clears throat> बम यूज़ करे गए थे। अब यूएनओ द्वारा लिए गए इन फैसलों से नाटकीय इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि इसमें कभी भी यूएनओ का प्रयोग द्वारा कोई इस तरह का निर्णय नहीं लिया गया। मतलब यूनो, यूएनओ द्वारा कहते हैं कि फैसला जो नाटकीय इसलिए है क्योंकि यूएनओ ने इस तरह के कोई भी निर्णय अपना नहीं लिया था। ये एक तरह यूएसए ने अपने आप को मतलब अपनी पावर दिखाने के लिए उसने ये फैसला लिया था। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच। अब जो नेक्स्ट ऑपरेशन है वो क्या है? ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच। अब ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच ये है नाइनटी उन्नीस सौ अट्ठानवे, नाइनटीन नाइन्टी एट में दो अमेरिकी दूतावास नौरोबी और दारेश सलाम पर हमला कर दिया गया। इस हमले के लिए आतंकवादी संगठन अलकायदा ने अपनी जिम्मेदारी लिया। इसके जवाब में अमेरिका ने ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच को शुरू कर दिया। इस ऑपरेशन का मुख्य उद्देश्य था अलकायदा को हमले का बदला लेना।
और इसके अल ऑपरेशन के तहत अलकायदा ने ये ठिकाना पर क्रूज़ मिसाइल से हमला किया और इस अलकायदा के जो ठिकाने थे वहाँ पे अमेरिका ने क्रूज़ मिसाइलों के द्वारा हमला किया। इस हमले के लिए यूएनओ की अनुमति नहीं ली गई थी कि यूएनओ ने इसमें कोई भी परमिशन नहीं दिया कि तुम अलकायदा पे हमला करो या ना करो, उस पर कोई भी परमिशन नहीं लिया था। इन हमलों की वजह से कई बेगुनाह लोग भी मारे गए थे। अमेरिका की काफ़ी आलोचना हुई थी। अलकायदा को संगठन है उसको मारा वो तो ठीक है, लेकिन वहाँ की जो बेकसूर जनता भी थी वो भी वहाँ बहुत मारी गई थी, जिसकी वजह से जो यूएसए है उसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया था इस मुद्दे को लेके। अब आता है <clears throat> ऑपरेशन इंफ्यूरिंग फ्रीडम, एंडिफ्यूरिंग फ्रीडम। अब बात करते हैं 11 सितंबर 2001 को अलग-अलग अरब देशों ने लगभग 19 अपहरणकर्ताओं ने अमेरिका के चार विमानों पर कब्जा कर लिया। जो अरब देशों से लगभग, जो अरब देश है वहाँ से लगभग 19 अपहरणकर्ताओं ने क्या किया, अमेरिका के चार विमानों पर कब्जा कर लिया। विमानों को मुख्य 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 इमारतों की तरफ सीधा ले गए। अमेरिका की जो मुख्य इमारत है वहाँ सीधा ले गए। इनमें से दो विमान को न्यूयॉर्क में स्थित जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के उत्तरी और दक्षिणी टावर पे टकराया। जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर है उसके उत्तरी और दक्षिणी टावर पे इन्होंने उसको टकरवा दिया। तीसरा विमान है वर्जीनिया में स्थित जो पेंटागन है, कहाँ पे, पेंटागन से टकराया। और अमेरिका का रक्षा मुख्यालय चौथे विमान को अमेरिका कांग्रेस की मुख्य इमारत से टकराना चाहता था, पर वह पेंसिल्वेनिया के खेत में जाकर गिर गया। इस हमले को नाइट एलिवेशन भी कहा जाता है। क्या बोलते हैं इसको, नाइज एलिवेशन, ठीक है। अब आते हैं इसका जो नौ ग्यारह परिणाम। अच्छा, बात यह है कि यहाँ पे जैसे मान लो हम इंडिया में अगर बात करते हैं, जो समय हम कैसे लिखते हैं, मान लो आज डेट है नाइन, मान लो नाइन ग्यारह ट्वेंटी ट्वेंटी टू मैं यहाँ पे लिखता हूँ, लेकिन इसको हम क्या बोलेंगे, नाइन ग्यारह मतलब इंडिया में क्या हुआ, नाइन डेट ये हो गया हमारा डे, जो डेट है आज का वो हो गया, और इलेवन यहाँ पे मंथ हो गया, यानी कि महीना हो गया। लेकिन यहाँ पे अमेरिका में इस नाइन का मतलब होता है मंथ और इसका मतलब होता है जो डेट है, ठीक है। यानी कि अब अगस्त ग्यारह, ये जो नौ यानी कि अगस्त ग्यारह को अमेरिका पर अब तक का सबसे बड़ा हमला कब हुआ था, नौ ग्यारह का हमला, यानी कि ग्यारह अगस्त को जो हमला हुआ था, लगभग इसमें तीन हज़ार लोग मारे गए थे। कितने हज़ार लोग, तीन हज़ार लोग। ऑपरेशन इन्फ्यूरिंग फ्रीडम्स की शुरुआत हुई, जो इन, इन इंड्यूरिंग फ्रीडम है उस ऑपरेशन का यहाँ पे आरंभ हुआ। यह सभी लोगों ने खिलाफ चलाना चाहते थे। अब जो उन सभी लोगों के खिलाफ चलाना चाहते थे जिन पे नौ ग्यारह का शक था, और इसका मुख्य निशाना अलकायदा और तालिबान था।
ऑपरेशन के तहत अमेरिका ने पूरे विश्व में गिरफ्तारी की और लोगों को खुफिया जेल खानों में रखा गया, मतलब खुफिया जेल खानों में रखा गया उसको, कोई भी मतलब स्पेशल ऐसा जहाँ पे कोई नहीं जानता हो, ना कोई जानता हो, ना उन्हें कोई उस जगह को जानता हो। किसी को भी उस इन बंदियों से मिलने की अनुमति नहीं दी गई। जो भी है उन बंदी से कोई भी नहीं मिल सकता, जो भी बंदी हैं, जो भी अरेस्ट किए गए हैं, उनसे कोई वहाँ पे नहीं मिल सकता। अब हम आते हैं ऑपरेशन इराकी फ्रीडम क्या है। 19 मार्च 2003 को अमेरिका ने ऑपरेशन इराकी फ्रीडम शुरू किया। इसमें एक सेना बनाई गई जिसमें 40 से ज़्यादा देशों के सेना शामिल थी। इस सेना को कॉलिशन ऑफ विलिंग यानी आकांक्षियों का महाजोट भी कहा जाता है। इस सेना को इराक पर हमला के लिए बनाया गया था। अमेरिका द्वारा कहा गया कि इस सेना को इराक से बन रहे सामूहिक संहार के हथियारों को खत्म करने और उनके उत्पाद पर रोक लगाने के लिए बनाया गया है। हमले के बाद इराक ने कोई भी हथियार नहीं मिला, इसलिए मन ऐसा मन माना जाता है कि हमले पर मुख्य उद्देश्य इराक के तेल संसाधनों पर कब्जा करना था और इस हमले के अमेरिका ने यूएनओ को की अनुमति लेना भी ज़रूरी नहीं था। जब ये हमला हुआ जिसमें 40 देशों की जो सेना थी वो मिली, इकट्ठा होकर इराक पे हमला किया, तो इराक ये ये बोला गया कि इराक में क्या है, ऐसे हथियार है जो सामूहिक रूप से यूज़ करे जा सकते हैं लोगों को मारने के लिए या युद्ध के लिए। तो ऐसा वहाँ पे कोई भी चीज़ नहीं मिलता जिससे ये हम प्रूव कर सकते हैं हम, ठीक है। अब आता है ऑपरेशन इराकी फ्रीडम के परिणाम। जो ऑपरेशन इराकी फ्रीडम है उसका परिणाम क्या हुआ, क्या कंक्लूजन है, उस, अब हम उसको थोड़ा सा परिणाम देखते हैं। ऑपरेशन इराकी फ्रीडम के परिणाम। इराक ने अमेरिका के खिलाफ विद्रोह की शुरुआत कर दी। इराक ने किसके, अमेरिका के खिलाफ विद्रोह कर दिया और अमेरिका के लगभग 3000 और इराक के बहुत सारे सैनिकों ने इस युद्ध में मारे गए। अमेरिका के 3000 पब्लिक सेना और यहाँ के लगभग बहुत सारे लोग मारे गए। अमेरिका ने इस कदम की सब सब सबने आलोचना की। अमेरिका ने ये ऑपरेशन इराकी फ्रीडम स्टार्ट करा था, इसका बहुत अमेरिका को खामियाजा भरना पड़ता, खामियाजा भुगतना पड़ता है। उसके बाद पूरा जो विश्व होता है वो अमेरिका का आलोचना करता है। अब हम बात करते हैं अमेरिका का वर्चस्व। जो मेन हमारा टॉपिक है वो है अमेरिका का वर्चस्व। थोड़ा हम इसको यहाँ पे डिस्कस करते हैं। यानी अब अमेरिका का वर्चस्व क्या है? विश्व में सबसे बड़ी जो अर्थव्यवस्था है कौन है? अमेरिका है। वर्तमान में अगर हम बात करते हैं तो अमेरिका विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में से एक है। अमेरिका अर्थव्यवस्था का विशाल आकार अमेरिका के आर्थिक वर्चस्व का प्रतीक है। अगर बात करते हैं जो अमेरिका है उसका जो इतना विशाल आकार है तो वो उसमें से एक कारण है उसका जो आर्थिक विस्तार है वो भी बहुत ज़्यादा है। हर क्षेत्र में सबसे बड़ी तीन कंपनियों में से एक कंपनी अमेरिका के, मान लो तीन कंपनी है किसी एक क्षेत्र में, एजुकेशन क्षेत्र में, तो वहाँ पे तीन में से एक जो कंपनी होगी सबसे बड़ी उन तीनों में तो तीन में से कोई एक अमेरिका की होगी। विश्व में हर क्षेत्र में सभी कम, कंपनियों में से सबसे बड़ी तीन कंपनियों में से एक अमेरिका की रही। अगर बात करते हैं एप्पल, जो एप्पल कंपनी है वो दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है, कहाँ से बिलोंग करती है? यूएसए से बिलोंग करती है। मैकडोनल्ड, ये सारी जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं वो अमेरिका से बिलोंग करती है। अब आते हैं डॉलर का वर्चस्व। अमेरिका का जो करेंसी है उसको हम बोलते हैं डॉलर। क्या बोलते हैं? डॉलर। अब जो डॉलर का वर्चस्व है वो भी थोड़ा हम यहाँ पे देखते हैं। विश्व में सभी मुद्राओं की कीमत का निर्धारण डॉलर के आधार पर किया जाता है। अगर हम इंडिया मानते हैं कि भाई जो डॉलर है उसकी वैल्यू कितनी है, एट्टी टू रुपीज़ है। कितना? वन डॉलर अगर हम बात करते हैं वन डॉलर तो एटी टू रुपीज़ के बराबर है, यानी कि इंडिया का एटी टू रुपीज़ और अमेरिका का एक डॉलर बराबर है। तो हम किससे कंपेयर कर रहे हैं? अमेरिका के डॉलर से। सबसे मजबूत मुद्राओं में से एक है अमेरिका का डॉलर। सभी बड़े अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों में महत्वपूर्ण भूमिका भी अमेरिका का रहा है। विश्व में सभी अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संस्थानों में अमेरिका की एक महत्वपूर्ण भूमिका है, वह विश्व में आर्थिक नीतियों को प्रभावित करने की ताकत को रखना। हम बात करते हैं जो अमेरिका है उसका सैन्य वर्चस्व क्या है, कैसे है, वो सारी चीज़ें थोड़ा सा हम यहाँ पे बात करते हैं। तो जो अमेरिका है उसका सैन्य वर्चस्व क्या है? विश्व में सबसे बड़ी सेना किसके पास है? अमेरिका के पास है। वर्तमान में विश्व में सबसे बड़ी जो सेना है अमेरिका के पास है। अमेरिका से नीचे बारह देशों में अधिक सैन्य खर्चा। अगर बात करते हैं अमेरिका अपनी सेना पर जितना खर्च करता है, अमेरिका एक तरफ, दूसरे बारह कंट्रीज एक तरफ, इन सबको मिलाने के बावजूद भी अमेरिका उनसे ज़्यादा खर्च करता है। विश्व में कहीं भी वार कर सकने की जो क्षमता है, अमेरिका किसी भी केवल संख्यात्मक रूप से ज़्यादा नहीं बल्कि अपनी क्षमता और उसकी गुणवत्ता से भी विश्व में सबसे ज़्यादा है। अमेरिका कहीं भी अगर चाहे किसी भी कंट्री में, अगर पूरे वर्ल्ड की बात करते हैं तो अमेरिका किसी भी देश पे हमला कर सकता है कहीं से, क्योंकि उसके सैन्य ठिकाने कई देशों में हैं। संख्या और गुण गुण दोनों में सबसे ज़्यादा अमेरिका की सैन्य क्षमता केवल संख्या के आधार पर ही ज़्यादा नहीं बल्कि गुणवत्ता के मामले में भी अमेरिकी सेना विश्व में सबसे ताकतवर में से एक है। अगर बात करते हैं सिर्फ संख्या नहीं कि अमेरिका जो सेना है बहुत ज़्यादा है, नंबर उनकी संख्या में बहुत ज़्यादा है, बट उनकी जो सेना है वो पावरफुल भी बहुत ज़्यादा है, उनकी जो गुणवत्ता है, उनकी जो क्वालिटी है उनकी सेना की, वो भी बहुत ज़्यादा बेटर है। बात करते हैं जो ढांचागत वर्चस्व है अमेरिका का। अब जो एमबीए की डिग्री है, विश्व में प्रसिद्ध एमबीए की डिग्री की शुरुआत अमेरिका द्वारा की गई थी। वर्तमान में यह डिग्री विश्व में सबसे उच्च स्तरीय डिग्रियों में से एक है। जो एमबीए की डिग्री है वो विश्व की सबसे उच्चतम डिग्री में से एक है। ये शुरुआत किसने करा था? यूएसए ने करा था।
अब समुद्री मार्गों पर नियंत्रण, अगर बात करते हैं समुद्री, वर्तमान में सभी समुद्री मार्गों का रखरखाव और उन पर नियंत्रण अमेरिका द्वारा ही किया जाता है। जितने भी समुद्री मार्ग हैं उनका जो रखरखाव होगा, उनका जो नियंत्रण एक तरह से अमेरिका ही देखता है कैसे क्या चीज़ें हैं वो। इंटरनेट की निर्भरता, वर्तमान में पूरे विश्व इंटरनेट पर निर्भर है। इस इंटरनेट के संचालन अमेरिका उपग्रहों एक विशाल समूह द्वारा किया जाता है। जो भी अमेरिका के जो सैटेलाइट्स हैं वो उन जो इंटरनेट है उसके संचालन पे एक तरह से वो कंट्रोल करते हैं। अब आता है कि सभी बड़े-बड़े मुख्यालयों में अमेरिका का, तो विश्व में सभी बड़े अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का मुख्यालय अमेरिका में ही स्थित है। इसमें काम करने वाले भी अमेरिकी ज़्यादातर होते हैं। अब सांस्कृतिक वर्चस्व थोड़ा अमेरिका देखते हैं। अमेरिका रहन सहन पर बाकी देशों पर ज़्यादा प्रभाव डालता है। अगर विश्व में लगभग सभी देशों में लोग अमेरिकी रहन सहन के जो जीन्स पहनते हैं वो कहाँ से हम सीखे हैं, वो हमने यूएसए से सीखा हुआ है। जैसे कि जीवन शैली को अपना, अब नीली जीन्स हम जो पहनते हैं, विश्व में प्रसिद्ध जो नीली जीन्स हम पहनते हैं वो कहाँ से हमने लिया है, अमेरिका से लिया, अमेरिका से आया है, उसके सांस्कृतिक वर्चस्व का उदाहरण है। अमेरिका की जीने की इच्छा, विश्व में विश्व में किसी भी हिस्से में अगर हम जाना चाहते हैं तो वहाँ के जो लोग हैं उनसे पूछा जाए कैसे जीवन शैली चाहते हो तो वो कहते हैं हम अमेरिका की तरह जीवन शैली चाहते हैं। उपयुक्त जितने भी विश्व में अमेरिकी वर्चस्व को दर्शाता है, अमेरिकी वर्चस्व के रास्ते में अवरोध, जो अमेरिका वर्चस्व है उसके रास्ते में क्या-क्या अवरोध है, मतलब क्या-क्या रुकावट है, वो थोड़ा सा हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं, थोड़ा सा देखते हैं। पहला है जो संस्थागत बनावट है। अमेरिकी संस्थागत बनावट उसके वर्चस्व के रास्ते में सबसे बड़ा जो बाधा है। अमेरिका में शक्तियाँ शासन के तीनों अंगों के बीच बटी हुई है, इसी वजह से कार्यपालिका द्वारा सैन्य शक्तियों पर पूरी तरह से उपयोग नहीं किया जा सकता। अमेरिकी की अमेरिकी समाज क्या है? अमेरिका समाज यानी कि अमेरिका के लोग शिक्षित, जागरूक और इसी वजह से वहाँ के जो अमेरिकी द्वारा सैन्य शक्तियों का गलत प्रयोग विरोध पर अमेरिका के मनमानियों को रोक लगाया जाता है। जो अमेरिका है वहाँ के जो समाज है, वहाँ की जो जनता है, वहाँ की जनता शिक्षित है, जागरूक है। जब भी अमेरिका के सैन्य की शक्तियों का अगर कोई गलत प्रयोग होता है कि वहाँ के जो अमेरिकी नागरिक हैं वो उसका विरोध करते हैं। अब दूसरा आता है नाटो। नाटो अमेरिकी अमेरिका का संगठन है। इन संगठन के अमेरिका के आर्थिक हित भी जुड़े हुए हैं। इस वजह से जो संगठन होते हैं देश को कुछ भी गलत करने पर रोक देते हैं और अमेरिका वर्चस्व पर तो एक तरह से लगाम लगता है। अब अमेरिकी वर्चस्व से अगर निपटना है किसी देश को तो वो कैसे निकले? एक तरह से अमेरिका इतना बड़ा ताकतवर है, अगर उससे बचना है तो बचने का तरीका क्या है वो हम थोड़ा सा देखते हैं। पहला है बैंड वैगन नीति। इस नीति का मतलब क्या होता है? बैंड वैगन मतलब नीति का मतलब होता है जिधर की तरफ हवा हो उधर की तरफ हमें चलना चाहिए। जैसे हम साइकिल चला रहे हैं, अब हम साइकिल चला रहे हैं, अब जिधर हवा चल रही है हम उधर ही चलते हैं तो हवा हमें क्या करेगा, हमें सपोर्ट करेगा। लेकिन अगर हम हवा के विपरीत जाएंगे तो हमें हवा क्या देगा, धक्का देगा। इसलिए हमें क्या करना चाहिए, अमेरिका के साथ चलना चाहिए। अमेरिका का वर्चस्व, इससे हमारा साथ रहो और उनके वर्चस्व का फ़ायदा भी हमें मिलता है। जैसे हम हवा के सेम डायरेक्शन जिधर हवा जा रही है उधर हम चलेंगे तो हवा हमें क्या करेगा, मदद करेगा साइकिल, अब हमें पैडल कम मारने पड़ेगी। अगर ऐसे ही हम हमारे अमेरिका के साथ चलेंगे, उसके साथ रहेंगे, उसके जो वर्चस्व के साथ चलेंगे तो हमें भी फ़ायदा मिलेगा। अब अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में छुपना, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति से चुप, जो चुप जाना ही वर्चस्व से बचने का एक तरीका है। यानी कि खुद को अमेरिका से इतना दूर कर लो कि उससे किसी भी कार पर आप कोई प्रभाव न डाल सको। पर नीति छोटे देशों के लिए अच्छी रह सकती, भारत जैसे बड़े देशों के लिए ऐसा करना लगभग असंभव है। मान लो अगर हम बात करते हैं, क्या आपने कभी सुना कि जो बड़े बड़े अमेरिका है, अमेरिका को कोई किसी छोटे देश ने कुछ बोल दिया हो? जो छोटे देश होते हैं, जो बहुत गरीब हैं या बहुत आकार में छोटे, जनसंख्या जिनके बहुत कम है, वो अमेरिका के जो डिसीजंस होते हैं उसमें कुछ बोलते ही नहीं हैं। अभी हाल में अगर हम बात करते हैं जो रूस और रूस ने जो हमला किया था उस पर हम बात करते हैं तो अमेरिका इंडिया ने कोई भी उसका अपना एक तरह से व्यू नहीं दिया, क्योंकि दोनों ही हमारे मित्र हैं, अमेरिका और रूस दोनों मित्र हैं, इंडिया ने अपना कोई व्यू नहीं दिया। वैसे ही अगर बात करते हैं तो एक तो उनकी जो अपने आप को चुप रखना, मतलब जो भी वो कर रहे हैं ठीक है, गलत है, सही है, करो, हम कुछ नहीं बोलेंगे। लेकिन ये किसके लिए? छोटे देशों के लिए। बड़े देशों के लिए ऐसा नहीं है, भारत जैसे बड़े देशों के लिए तो कतई भी नहीं है। बात करते हैं भारत, रूस, चीन का गठबंधन। बहुत से विद्वान ऐसा मानते हैं कि भारत, रूस और चीन गठबंधन बना ले तो अमेरिका की शक्ति तो संतुलन कर सकते हैं, क्योंकि बात करते हैं इंडिया, भारत का, चीन और रूस, रूस, चीन, भारत तीनों सेना में भी अच्छे खासे हैं, आर्थिक सपोर्ट भी अच्छा खासा है, और अगर हम बात करते हैं तीसरी चीज़ इनका जो वो जनसंख्या भी बहुत ज़्यादा है। चीन में और इंडिया में तो बहुत जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, बोले थोड़ा सा रूस में कम है, बट अगर तीनों ही मिल जाए तो अमेरिका को एक कंट्रोल कर सकते हैं। इस गठबंधन का बनना संभव नहीं लगता क्योंकि इन तीनों देशों के बीच में वर्तमान में कोई भी सहयोग नहीं है। अब बुद्धिजीवों जीवियों का गठबंधन, मीडिया के लोग अमेरिका के नागरिकों और बुद्धिजीवियों को लेकर एक संगठन बनाया जा सकता है जो कि अमेरिका की नीतियों की समीक्षा करें, उनके सही फैसलों पर समर्थन और उनके गलत फैसलों का विरोध करें। बुद्धिजीवियों का ये मतलब ये है कि जो मीडिया है और जो वहाँ के बुद्धिजीवी हैं, जो नागरिक हैं, वो एक तरह से संगठन बनाएं कि अगर अमेरिका कोई काम सही करता है तो उसमें उनको सपोर्ट करें, कोई काम अगर वो गलत करता है तो उसमें वहाँ पे विरोध हो। अब अमेरिका और भारत का रिलेशन क्या है, क्योंकि अगर हम बात करते हैं, हम, हम भारत हम पढ़ रहे हैं तो हमें ये तो पता होना चाहिए अमेरिका और भारत का रिलेशन कैसा रहा है, तो वो थोड़ा सा हम यहाँ पे देखते हैं। भारत और अमेरिका के बीच में नज़दीकी होने के कारण अमेरिका और भारत के संबंध बहुत अच्छे रहे, ख़राब भी नहीं रहे। शुरू में थोड़ा ख़राब थे लेकिन अभी अगर हम बात करते हैं तो अच्छे संबंध हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे सोवियत संघ में विघटन के बाद भारत और अमेरिका के संबंधों में सुधार आया। वर्तमान में भारत और अमेरिका संबंध काफ़ी अच्छे, क्योंकि यहाँ पे बात करते हैं अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप आ चुके हैं, बराक ओबामा आ चुके हैं दो बार। भारत और अमेरिका के संबंधों में विशेषताएं। भारतीय सॉफ्टवेयर जो निर्यात है सिक्सटी फाइव परसेंट कहाँ को किया जाता है? अमेरिका में किया जाता है। अमेरिकी कंपनी बोइंग में पैंतीस जो पैंतीस परसेंट कर्मचारी ये कहाँ के हैं?
इंडिया के हैं। जितने थर्टी फाइव परसेंट जो कर्मचारी हैं कहाँ से बिलोंग करते हैं, वो भारतीय हैं। उसके बाद तीन लाख से ज़्यादा भारतीय सिलिकॉन वैली में काम करते हैं। जो सिलिकॉन वैली अमेरिका का, अमेरिका में आईटी हब कहे जाने वाले जो सिलिकॉन वैली है वहाँ पे तीन लाख कौन काम करते हैं, भारतीय काम करते हैं। अमेरिकी कंपनी में भारतीयों का अत्यधिक योगदान। अगर बात करते हैं गूगल के जो सीईओ हैं वो कहाँ के हैं, भारत के। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ भारत के, सीईओ कौन है, भारत के। तो अमेरिका के बहुत सी कंपनी है जहाँ के जो सीईओ हैं वो कहाँ से बिलोंग करते हैं, भारत से। तो इस तरह हम बात कह सकते हैं जो अमेरिका है भारत के संबंध बहुत अच्छे इस समय अभी बहुत अच्छे हैं, अब आगे भी अच्छे ही रहेंगे। तो ये चैप्टर हमारा यहीं पे ख़त्म होता है। अगले चैप्टर की वीडियो आपको नेक्स्ट मिल जाएगी। धन्यवाद।